हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अमारा जी के चैनल में आज हम इस वीडियो में एंसाइंट हिस्ट्री में वेतिक काल के सभी इंपोर्टन को डिस्क्रस करेंगे फ्रेंड ये कोश्टन या तो लाश्टर के एक्जामों में पूछे गए हैं या आने वाले एक्जामों के पॉइंट अफ्यू से बहुत ही ज़ादा इंपोर्टन है फ्रेंड इन कोश्टनों को मैंने ज़ादा डीप में नहीं बताया है केवल आप उपर-उपर की चीज़े अगर ध्यान रख लेंगे तो आपको अच्छे से ये कोश्टन ध्यान दे जाएंगे फ्रेंड इसमें ज़्यादा डीप में गुसने की भी जुरत नहीं है केवल आप उपर-उपर की चीज़े थोड़ से याद रखिये तो आप उससे कोश्टनों को सॉल्व कर सकते हैं राम से और फ्रेंड इन्हीं में से घुमा के कोश्टन पूछे जाते हैं कोच भी भान नहीं जाता है तो हर एक कोश्टन की जो जो मैं एक्स्पलेशन बताऊं उसको अच्छे से आप ध्यान रखे तो फ्रेंड वेदिकाल जो है वो दो भागों में डिवाइड हुई है पूर्वेदिकाल और उत्तर वेदिकाल फ्रेंड पन्रह सो से एक हजार बीसी तक का जो समय था वो पूर्वेदिकाल में आया और जो एक हजार से छेस सो बीसी तक का समय था वो उत्तर वेदिक काल में है फ्रेंट्स वेद का जो अर्थ होता है वो होता है ध्यान ओके तो फ्रेंट्स बाकी की चीज़े हम कोश्चोनों में डिस्कस करेंगे तो चलिए चलते हैं कोश्चोनों की तरफ फर्स कोश्चन ने वेदों की संक्या कितनी है वेदों की संक्या हैं 4 कौन-कौन से वेद है? रिगवेद, सामवेद, यजुरवेद और अर्थवेद आप इस को इनी सीरिज में ध्यान रखना सबसे पहले आया था रिगवेद, उसके बाद सामवेद, फिर आया था यजुरवेद और फिर अर्थवेद अच्छा फ्रेंट्स वेदों की रचना करी किस ने थी तो वेदों की रचना करी थी आल्यांस ने तो आप इसे ध्यान रखना Next question है किस वेद में प्राचिन वेदिग्युक की सांस्कृति के बारे में सूचना दी गई है तो फ्रेंट्स रिग वेद में ये सूचना दी गई है रिग वेद में वेदी की सांस्कृति के बारे में बहुत अच्छे से बताया गया है फ्रेंट्स रिग वेद का जो संकलन किया था वो कृष्ण, दुरपाचन और वेद वियास ने करा था तो आप इसे ध्यान रखना और फ्रेंट्स रिग वेद में 10 मंडल और 1028 सुक्त हैं सुक्त यानी की मंत्र फ्रेंट्स ये जो सुक्त हैं ये कई बार एक्जाम में पूछे गए हैं कि रिग वेद में कितने सुक्त हैं तो आप इस question को ध्यान रखना इसमें 1028 सुकत हैं ओके next question है आद्रे भारत में भार से आये और सरपतम बसे थे friends मैंने आपको बताया था कि वेदों की जो रजना करी थी वो आद्यांस नहीं करी थी okay तो friends सबसे पहले आकर ये बसे थे पंजाम में तो इस question का option number C friends जब आद्रे भारत में प्रवेश करे थे तो उनके बारे में बहुत सारे संकलन हुए थे कई-कई लोगों ने अलग-अलग अपनी धार्नाणे दीती की आद्रे आस एक्चुल में आये कहां से थे लेकिन ये आज तक ठीक से नहीं पता चलाई की आर्यांस आये कहां से थे तो कुछ लोगों की important धार्नाओं के बारे में मैं आपको बता रिता हूँ सबसे पहले Max Muller ने एक धार्ना दीती जिनके अनुसार आर्यांस जो आये थे वो मद्दे एशिया से आये थे नेक्स्ट हैं बाल गंगादर तिलक इनके अनुसार आर्यांस आर्टिक जो उत्री दूर्प में पढ़ता है वहां से आये थे और फ्रेंट्स नेक्स्ट हैं द्यानन सरस्वती जी जिने धार्मिक अंदोलन का जनक भी का जाता है इनके अनुसाद आद्यान्स भारत में तिब्बत की तरफ से आये थे तो फ्रेंट्स आप इन सभी के नाम द्यान रखना अक्सर एक्जामों में पूछ लेता है और इनी में से घुमा फिरा कर कोश्टन आ रहे हैं एक्जामों में तो आप इन सब का नाम द्यान रखना किनोंने क्या-क्या धार्नाई दीती हैं ओके नेक्स्ट है रिगवेदिक आज्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था फ्रेंट्स रिगवेदिक आज्यों का मुख्य व्यवसाय था पशुपालन रिगवेदिक आज्यों का जो स्टार्टिंग का जीवन था वो बहुत ही अस्था ही था वो क्रिष्टी से जादा पशुपाल कहा जाता है तो friends इन में से किसको भारती संगीत का आधिगरंद का जाता है तो सामवेद को भारती संगीति का आधिगरंद का जाता है friends सामवेद में सरपतम साथ सुरों का वर्णन किया गया था friends इन सुरों को बनाया कैसे गया था तो friends लिगवेद में जो मंत्र यूज होते थे उन ही को बोल के इन स्वरों को बनाया गया था तो आप इसे दिहान लगना next step पुराणों की संख्या कितनी है तो friends पुराण है अठारा तो इसकांसर जाएगा option number A अच्छा friends उपनीशत कितने है उपनीशत है 108 पुराण जो है वो हिंदूओं का धर्म समंदित गरंत है भारती जीवन धारा में जिन गंत्रों का महत्तोपुन स्तान है उन में से पुराण प्राचीन भक्ति गरंतों के रूप में बहुत ज़ादा महत्तोपुन है 18 पुराणों में अलग अलग देवी देपताओं को केंद्र मान कर पाप और पुर्णे, धर्म और अधर्म, कर्म और अकर्म की बाते कहीं गई है Friends, कुछ पुराणों में तो जीवन की शुरुवास से लेकर आखरी तक का जिक्र किया गया है Friends, पुराणों की जो रचना हुई थी, वो संस्कृत में की गई थी लेकिन कुछ पुराणों को छेत्रिय भाशाओं में भी रचा गया था हिंदू और जैन धर्मों में भी पुराणों को देखा जा सकता है तो चलिए लेकर एहने शुर्षन अगला कुछन है गायत्री मंध देवी, सवरत्री को सम्वोतित किस पुस्तक में मिलता है तो friends, ये रिग वेध में मिलता है गायत्री मंध जो लिखा था, वो विश्वा में ते ने लिखा था Friends, रिग वेंद में दस मंडल है तो मैं आपको इसके बारे में भी बता देता हूँ Friends, सात्वे मंडल में दस राग्यय युद आता है Friends, दस राग्यय युद में क्या हुआ था सुदास राज नाम का एक राजा दस अन्य राजाओं से लड़ा था ये लड़ाई जो हुई थी वो रावी के तट पर हुई थी तबी से इस युद का नाम दस राग्यय युद रग दिया गया था नवे मंडल में सोम देपता आते हैं जिने हम वनस्पती देपता भी कहते हैं और दसवे मंडल में संसार की वैवस्ता आती है तो फ्रेंट्स इन चारो ही मंडलों के बारे में आप ध्यान लगना इन्पोर्टेंट है अक्सर एक्जामों में इनी में से घुमा के कोश्चन पूछी आ जाता है नेक्स कोश्चन है कर्म का सिद्धान किस से संबंदित है कर्म का सिद्धान संबन देते मीमान सा से अच्छा फ्रेंट्स ये कर्म का सिद्धान क्या है तो इस सिद्धान्त में अच्छे कर्म व्यक्ति के जीवन को प्रगिर्ति की दिशा में ले जाते हैं वहीं बुरे कर्म उसे मिट्तियू की और ले जाते हैं गोष्वामी तुलसी दासने वी रामचरित माधनस के माध्यम से यह बताने की कोशिश करिए कि जो जैसा कर्म करता है उसे वैसा ही फल बहुगतना बढ़ता है, तो फ्रेंट्स यही है कर्म का सिद्दान, अच्छा फ्रेंट्स आप सोचे होंगे यह मिमानसा ग्या है, तो मिम लाइफ में अपनी करना क्या है और वह इसी जिद्यासा में अपनी लाइफ को आगे की और बढ़ाना शुरू कर देता है और तरक्की करने लगता है इसे ही मिमान सा कहते है ओके नेक्स्ट है भारत के किस स्थल की खुदाई से लोहा दातु के प्रचिलन के प्राचिनतम प्रम यह उत्तर परदेश के एटा जन्पद में एक एहतिहासिक खुदाई के दोरान मिला था फ्रेंट्स जब इस पर खुदाई चल ले थी तो इसमें कुशाण वन्ष के अफशेश मिलेते और फ्रेंट्स यहां से लाल बरतन, मद्धे यूगिन, चमकदार बरतन और भी अन्य चीजों के भी अफशेश यहां से मिलेते, ओके, नेक्स्ट है उत्तर वेदिक काल में, किस देपता को सर्वोचिस्थान पराप था, फ्रेंट्स इस सम्में प्रजापती जोते, इन्हें सबसे ज़ादा माना जाता था, अच्छा फ्रेंट्स मिर्तिव लोग का देपता किसे लिया था, तो फ्रेंट्स मैंने आपको कोश्टन के स्टार्टिंग में एक कोश्टन बताया था, जिसमें मैंने आर्यों के भारत में प्रवेश करने के बारे में बताया था, और कई-कई लोगों की धार्णाओं के बारे में बताया था कि किन-किन लोगों ने कैसी-कैसी ध आप देखी रहे होंगे कितनी बार एक्जामों में पुछा गया है तो आर्टिक होम से धान जो दिया था वो बीजी तिलक ने दिया था यानि कि बाल गंगधर तिलक ने ओके फ्रेंट्स और मैक्स मूलन ने क्या दिया था कि आर्या सायते मद्देशिया से और दैनन सरस्वती ने क्या दिया था कि आर्या सायते तिब बस से ओके नेस्ट है रिगवेद में कितनी सुक्ति है तो रिगवेद में हैं 1028 सुक्ति है यानि मंत्र ओके नेस्ट है पूर्वेदिक आर्यों का धर्म प्रमुकता क्या था तो फ्रेंट्स पूर्वेदिक आर्यों जो थे वो प्र जान सोरे जाएगा ओप्शन नमबर C ओके फ्रेंट्स आर्जयों का जो धार्मिक जीवन था वो बहुती कठोर था आर्जयों के प्रधान देवता प्रकर्तिक शक्तियों के प्रतिनी दी थे जिनका मानुवी करण किया जा सकता है देवताओं की उपासना यगों द्वारा की जा सकती है और यगों में अधिकतर दूद, घी, मास तता सोम का चड़ावा किया जाता था ओके नेक्स्ट है रिगवेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेग अफगानिस्तान के साथ आर्जयों के संबंद का सूचक है तो फ्रेंट्स कुम्भा और क्रम नदियां जो है उसका उल्लेग जो है अफगानिस्तान के साथ आर्जयों के संबंद में किया गया था तो इसकान सोजय का ओप्शन नमबर C नेक्स खोश्ट ने आदी कावे की संग्या किस ने दी थी फ्रेंट्स आदी कावे की संग्या दीती रामायन ने तो इसकान सोजय का ओप्शन नमबर A फ्रेंट्स रामायन आदी कवी वालमी की दुआरा लिखा गया सांस्कृत का एक महा कवे स्मरत्ती का एक अंग है और महाशेर वालमी की को आदी कवी भी कहा जाता है तो आप इसे द्यान लखना रामायन के साथ अध्याई हैं जो कांट के नाम से भी जाने जाते हैं और फ्रेंट्स रामायन में कितने श्लोक हैं तो रामायन में हैं 24,000 श्लोक तो आप इसे द्यान लखना important है यह बार exam में पूछ लिया था, friends ये थे हमारे वेदिक काल से related, important question, friends ये question last year के exam में पूछे गए थे okay, तो आप इन question को ध्यान लखना, और friends अगर आपको इन question में किसी में भी किसी भी पिरकार का doubt है, तो आप नीचे comment box में बता सकते हैं, और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद रहा है, तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें और हमारे चैनल, हमारे जीके को subscribe करके बेल अकान दबा ले जिससे की आपको नईनी वीडियो की notification मिल जाए, thank you